दोस्तों वीवो FRP के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रहा है अभी, चाहे वो unlock tool से हो या umt से हो, कहीं से भी ये हमारा FRP unlock नहीं हो पा रहा है। चाहे हम without PC FRP bypass करेंगे तो भी ये नहीं हो रहा है। देख सकते हैं यहाँ पर android 12 वर्जन है और हम FRP bypass भी करेंगे ये Activity Launcher से तो भी हमारा ये वर्क नहीं कर रहा है। खासकर ये अभी Y02 में ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा चल रहा है, जो कहीं से भी अनलॉक नहीं हो पा रहा है, चाहे umt हो या unlock tool हो, कैसे कहीं से भी ये इसका अनलॉक नहीं हो पा रहा है, कोई भी ट्रिक इसमें वर्क नहीं कर रहा है। तो दोस्तों आज मैं यही बताने वाला हूँ। तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल Mobile Tech Deep में। दोस्तों आज हमारे पास आया हुआ है वीवो का Y02 मॉडल है ये, जिसमें दोस्तों FRP लगा हुआ है और ये कहीं से भी अनलॉक नहीं हो पा रहा है। लेकिन मैं इसको आ, इस वीडियो पे अनलॉक करके दिखाने वाला हूँ। तो कैसे इसको अनलॉक करूँगा आइए जानते हैं इस वीडियो पे। तो वीडियो पे बने रहें दोस्तों। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, फ़ोन को पूरा पावर ऑफ कर लेना है और उसके बाद इसको पूरा और इसका बैक पैनल ओपन कर लेना है, पूरा मोबाइल को ओपन कर लेना है। उसके बाद मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसमें क्या करना है, क्योंकि ये लेटेस्ट सिक्योरिटी है वीवो का, जो कोई भी ट्रिक इसमें वर्क नहीं कर रहा है। तो इसके लिए दोस्तों आपको पीसी का ज़रूरत रहेगा और आपको यूएफआई बॉक्स का ज़रूरत रहेगा। ये जो ट्रिक बताने वाला हूँ दोस्तों, आप जितने भी वीवो के फ़ोन हैं जिसमें New Security लगा हुआ है और लॉक नहीं हो पा रहा है, इसमें कोई भी टूल काम नहीं कर रहा है, तो दोस्तों आपको भी इसी ट्रिक से ये कर लेना है। और मैं जो ट्रिक बता रहा हूँ दोस्तों, ये आपको देख के, कस्टमर को देख के करना है, ताकि कि कोई कहीं चोरी का फ़ोन तो नहीं है। आपको देख के करना है, कोई किसी का भी फ़ोन को आपको इस टाइप का अनलॉक नहीं करना है, तो आपको देख के ही करना है। सही जो इसका ऑनर है फ़ोन का, वो कंफर्म करो, बिल बॉक्स देखो, तभी ये सब करना है। तो इसके लिए पूरा ओपन कर लेते हैं और यहाँ से हमको क्या करना है दोस्तों, आ, इसको पूरा शील्ड को निकाल लेना है। शील्ड को निकालने के बाद यहाँ से हमको जंपर ले लेना है, आईएसपी पिन आउट कर लेना है। आपको गूगल से भी इस मॉडल का आईएसपी पिन आउट मिल जाएगा। मैं आपको दिखा भी देता हूँ इमेज के साथ आपको यहाँ पे कहाँ से जंपर लेने हैं। देख सकते हैं सीएमडी क्लॉक डाटा ज़ीरो, ये यहाँ ये सब और ग्राउंड हो गया, फिर वीसीसी, वीसीसी क्यू, आपको 5 जंपर लगा लेना है। आ, तो मैं आपको जंपर लगा के भी दिखा देता हूँ कैसे इसमें करना है। तो आपको सेम इसी तरह से आपको जंपर लगा लेना है, बहुत बारीकी से आपको इस ये आ, करना है। तो इसमें मैं इसमें थोड़ा सा मैं इसको वीडियो को स्किप कर देता हूँ और आपको मैं जंग जंपर लगा करके भी दिखा दे रहा हूँ कि इसमें मैं इसमें देख सकते हैं दोस्तों, मैं जंपर लगा लिया हूँ। तो आप भी इसमें, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना बने करके मैं इसको स्किप कर दिया हूँ और मैं जंपर लगा दिया हूँ। तो इसमें आपको जंपर लगा लेना है, जैसा कि मैं यहाँ पर डाटा ज़ीरो C M D, clock, ground, V C C, V C C Q, ये दो, दो, दो पॉइंट में जंपर नहीं लगाया क्योंकि इसमें मैं चार्जिंग केबल लगा के इसमें वो करूँगा तो ये हो जाएगा, इसमें ज़रूरत नहीं रहेगा। तो हमको तीन जंपर तो लगाना ही लगाना है दोस्तों। तो इसमें हम तीन जंपर तो लगा ही दिए हैं। इसके बाद हम इसको फ़ोन को दोस्तों मदरबोर्ड को इसको फ्रेम में फ़िट कर लेते हैं पूरा कंप्लीट, और यही हमारा जो I S P P वो है उसको लगा देते हैं यू एफ आई में और अच्छे से कनेक्ट कर लेना है दोस्तों। आपको डाटा केबल भी अच्छा लेना है अच्छे कंपनी का, ताकि नहीं तो यहाँ पर बहुत एरर आ जाता है। तो आपको अच्छा सा केबल ले लेना है और अच्छे से इसको कनेक्ट कर लेना है। फिर हम चलेंगे पीसी पे। पीसी पे जाने के बाद आपको मैं बताने वाला हूँ इसके लिए आपको क्या करना है। तो ये हमारा फ़ोन पूरा कनेक्ट हो गया है। अब हम इसमें चार्जिंग पिन कनेक्ट करेंगे।
तो दोस्तों ये हमारा चार्जिंग पिन लगा दिए। इससे क्या हमारा V C C V C C Q line भी इससे कनेक्ट हो जाएगा, इसमें जंपर लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो फ़ोन हमारा यहाँ से लग गया है। अब हम चलते हैं। इसको एकदम अच्छे से रख लेना है, कहीं से हिलना भी नहीं चाहिए, नहीं तो ये हमारा कनेक्शन डिसकनेक्ट हो जाएगा और वहाँ पीसीपी एरर दिखाना चालू हो जाएगा। तो हम चलते हैं पहले पीसी पे। पीसी पे जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एमएमसी टूल बॉक्स का ये सेटअप रहेगा यूएफआई का, इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ये आपका यूएफआई ओपन हो रहा है, तो यहाँ से हम इसको ओके कर लेंगे। ओके करने के बाद इसको क्लोज़ कर देंगे। क्लोज़ करने के बाद दोस्तों हमको यहाँ डायरेक्ट ये आईएसपी को टिक करके आइडेंटिफाई एमएमसी कर लेंगे। ये जैसा करेंगे दोस्तों तो आपका जो ये है एमएमसी इससे कनेक्ट हो जाएगा और आपका पूरा डाटा डिटेल इसमें पूरा आ जाएगा। तो ये हमारा ये लोड हो रहा है, देख सकते हैं ये दोस्तों ये एरर आ चुका है। तो हमको फिर से इसको फिर से लगा लेना है। ये एरर आ गया है, मतलब ये हमारा लूज़ कनेक्शन है। तो हम एक बार फिर से हम एक बार अच्छे से इसको निकाल के लगा देते हैं। मैं बताया था ना इसमें थोड़ा सा भी हिलना डुलना नहीं चाहिए, तो एकदम अच्छे से लगाना है और प्रॉपर लगाना है। तो हम इसको फिर से हम कनेक्ट करेंगे अच्छे से, फिर से कनेक्ट करेंगे और फिर से हम इसमें आइडेंटिफाई करेंगे दोस्तों। तो हम इसको अच्छे से फिर से लगा देते हैं क्योंकि हमारा ये डिस्कनेक्ट हो गया था, तो केबल को हम निकाल के अच्छे से फिर से लगा देंगे। पहले आपको केबल कनेक्ट कर लेना है, उसके बाद ऊपर से आइडेंटिफाई कर लेना है दोस्तों। तो ये हमारा फिर से अच्छे से एक बार निकाल के फिर से हम लगा देते हैं। तो ये इसमें हम बैटरी कनेक्टर को भी लगा देंगे। आ, उसके बाद आ, नहीं, इसमें बैटरी कनेक्टर की ज़रूरत नहीं है, हम बैटरी कनेक्टर निकाल देंगे। बैटरी कनेक्टर आपको लगाने की ज़रूरत नहीं है, हम डायरेक्ट इसको चार्जिंग केबल से इसको करेंगे। और ये हमारा यू एफ आई का केबल है, इसको लगा देंगे। और फिर फिर से हम आइडेंटिफाई करके देखेंगे कि अभी एरर तो नहीं आ रहा है, क्योंकि ये प्रॉब्लम होता ही है दोस्तों। तो बहुत बारीकी से इस काम को करना है। और ध्यान रहे दोस्तों, ये चोरे हुए फ़ोन और दूसरे कोई आदमी का फ़ोन हो तो ये देख के आपको करना है, किसी के फ़ोन को भी अनलॉक नहीं करना है। और ये लेटेस्ट सिक्योरिटी के लिए ही है, जब तक ये लेटेस्ट सिक्योरिटी का तोड़ ना आ जाए तब तक तो आपको यही इसी से ही काम चलाना पड़ेगा। तो हम चलते हैं फिर से पीसी पे। तो दोस्तों पीसी पे फिर से हम इसमें आइडेंटिफाई करेंगे और हमारा ये देख सकते हैं दोस्तों, ये आइडेंटिफाई हो चुका है। अब इसके बाद हमको क्या करेंगे, ऊपर से प्रोग्राम के साइड पे आ, ये फिर से हम एक बार फिर से आइडेंटिफाई कर लिए हैं। और यहाँ से हमको क्या करना है, प्रोग्राम के साइड पे यूज़र डाटा पे आएंगे। यहाँ से हम ये हमारा डाटा पूरा लोड हो जाएगा। फिर FRP को टिक करके स्पेशल टास्क में आकर के क्लियर FRP लॉक करेंगे कि दोस्तों आपका वन क्लिक में आपका FRP hundred percent unlock हो जाएगा। देख सकते हैं ये क्लियर FRP लॉक आ रहा है। अब यहाँ पर डन का ऑप्शन आ जाएगा। ये हमारा clear FRP lock done हो गया है, मतलब हमारा FRP hundred percent unlock हो चुका है दोस्तों। अब आपको मैं इस फ़ोन को चालू करके भी दिखा देता हूँ। तो हम चलते हैं फ़ोन की तरफ। तो हम ये देख सकते हैं ये डन आ गया। तो एक बार हम देख लेते हैं फ़ोन को चालू करके। तो यहाँ पर हम आ, सब सभी केबल को निकाल लेना है। आपको अच्छा केबल लगा लेना, अगर काम ना करे तो आपको केबल चेंज करना है दोस्तों। तो मैं जल्दी से इसका जो जंपर लगाया था उसको मैं अच्छे से रिमूव कर देता हूँ, क्योंकि रिमूव करते समय भी कोई रेजिस्टेंस निकले ना, तो ध्यान से इसको आपको निकालना है, नहीं तो आपका फ़ोन डेड हो सकता है। बहुत बारीकी से इस काम को करना है दोस्तों। अब हम इस सभी कनेक्टर को लगा देते हैं। उसके बाद इसको हम ऑन करके देखते हैं कि अभी हमारा FRP लॉक है या नहीं है, क्या है। तो <clears throat> ये वीडियो पे बने रहे दोस्तों। और मेरे चैनल पे ऐसे ही मोबाइल से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस डले हुए हैं, आप वहाँ पर भी जा कर के देख सकते हैं। तो ये फ़ोन हमारा ये कंप्लीट फॉर्मेट हो रहा है, अभी ऑन हो जाएगा थोड़ी देर पे। तो लगभग दो चार पाँच मिनट का समय लग सकता है, तब तक आपको वेट करना है, कुछ भी नहीं करना है दोस्तों। तो ये हमारा वीवो लो, वीवो लोगो पे आ गया है। ये अब फ़ोन कंप्लीट हमारा ऑन हो जाएगा थोड़ी देर पे। फिर हम इसको सेटअप करके भी देख लेंगे। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और बताएं कि आप अगर कुछ भी दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। और ये हम इसको सेटअप भी करके देख लेते हैं। तो हमारा ये कंप्लीट सेटअप देख सकते हैं दोस्तों, इसमें सेटअप ऑफलाइन आ चुका है, मतलब हमारा FRP चला गया है। तो दोस्तों ये हमारा देख सकते हैं ये गूगल सर्विस का भी ऑप्शन आ गया है।
अब इसको स्किप करेंगे, यहाँ से स्किप करते हुए नेक्स्ट करेंगे दोस्तों, फिर से यहाँ से नेक्स्ट करेंगे। और दोस्तों वीडियो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको अगले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहे। बेल आइकन को भी दबा दें। तो ये हमारा कंप्लीट सेटअप हो चुका है दोस्तों। तो अभी के लिए इतने ही, मिलते हैं किसी अगली टॉपिक के साथ। Thanks for watching, subscribe my channel.